हेलो एव्रीवन वेल्कम बैक टो आर चैनल बेलियान एड्यूकेशन आपका हमाई चैनल पर स्वागत है तो गाइस कंटिन्यू कर रहे हैं आपके साइंस टू की सीरीज और लास्ट टाइम जो हमने डिसकस किया था वह था और और गन ट्रांस्प्लांटेशन आपने वो वीडियो जरूर देखी होगी हमारी और तब आप ये वीडियो पर कंटिन्यू कर रहे हैं चलिए जो इस चैनल पर पहली बार है प्लीज हमाई चैनल को सब्सक्राइब करिये और इसे अपने दोस्तों में शेयर जरूर करना अगर आपको ये वीडियो पसंद आई और तरूर को सब्सक्राइब होगी है तक आप राम्ला है ना इसवर इसमें ऐसमें उमने ध्हान रेन रखना हो जैसेगी यूमन को छोड़के जो उसके अराउंड वेजिटेबल्स हैं, यूमन के लिडेटेड जो डिजीज हैं, फिर उसके बाद जो वैक्सीन साते हैं, और सब चीज़ें जो यूमन की लाइफ को अच्छा बना सकते हैं, तो उसमें दो नाम आपको क्या है, किसी समझें टोबाइको है, ऐसा कुछ है, तो उसकी जेनेटिक्स चेंज कर देंगे, उसके जीन्स को यहाँ से चेंज कर देंगे, तो यह आर्टिफीशली कर रहे हैं, और हाइब्रिडाइशन, हाइब्रिडाइशन मतलब क्या, सेल की स्टड़ी, बायो केमिस्ट्री, मॉलीकूलर बायोजी, जेनेटिक इंजिनेरिंग आर इंक्लूड इन बायो टेक्नलोजी, तो बायो टेक्नलोजी के अंदर यह सब ब्रांचेश आ जाते हैं, देर इस कंसीडरेबल प्रोग्रेस मेंली, इन दी फिल्ड ऑफ एग्रिकुल्चर वही जो वेटिबल बोल रहा था हम है, एन फामेसी मतलब वैक्सीन और दवावे बनाने में, ड्यू टू बायो टेक्नलोजी, न्यू एक्सपेरिमेंट्स आ बिंग परफॉर्म फो वे इंप्रूविंग एग्रिकुल्चरल इल्ड, मतलब अमाउंट आफ जो प्रोड़क्ट निकलेगा, राइस है, पहले 10 किलो निकलता था, अब 30 किलो तक निकल सकता है, ठीक है, इतना ज़्यादा इंप्रूव करते हैं, तो इल्ड बढ़ाना है, जो पहले salty land था, salty land था, वहाँ पर एग्रिकुल्चर नहीं होती थी, लेकिन अब salty land पर भी एग्रिकुल्चर किया जा सकता है, बायो टेक्नलोजी इतना इंप्रूव हो चुकी है, एग्जामपर केरला में, इन फामेसी, एक्सपेरिमेंट्स फो प्रोड़क्शन ऑफ एंटीबोडी, एंटीबोडी क्या होते हैं, जब बाहर से कोई एंटीजन आपके पैथोजन आपके बोडी में एंटर होता है, तो उसके रिस्पॉन्स ने हमारी बोडी एंटीबोडी बनाती, उसी के शेप का, ताकि वो उसको मार पाए, बिटामिन्स एंड होओंज लाइक इंसुलीन हैब बिन सक्सेस्फुल, तो ये सब भी बनाये जा चुके हैं, जो एंजाइम्स और हमारे हर्मोन्स भी हैं, हाई क्लास वराइटीज ओफ क्रॉप्स, हैव बिन डेवलप्ट थूदी टेकनिक्स ओफ टिशु कल्चर, टिशु कल्चर क्या होता है, लाब में, पैटरी प्लेट में, कोई टिशु ले लेते हैं, फिर उसको क्या करते हैं, बहुत दिनों तक वो शुटेबल माटिरियाल नूटिरेंट दे के उसको टिशु को ग्रो करते हैं, इसे बोलते हैं टिशु कल्चर, बाइट टेकनोलोजी इंक्लूट्स फॉलोविंग में एरियास, कहां कहां पर यूज हो रहा है, यूज ऑफ वेरियस एबिलिटीज ऑफ माइक्रोब्स, माइक्रोब्स मतलब जो छोटे-छोटे पैथोजन होते हैं, लाइक योगर्ट प्रोडक्शन फ्रॉम मिल्क एन अलकोहल फ्रॉम दी मॉलासेस, मॉलासेस क्या होता है,शुग ऑफ नंदर डाल के क्या घयता है, मिल्क के अंदर डाल के योगर्ट ले में दही हमारे इंडिया के मतलब उसमें मीनिंग में और दारू निकाल लेंगा, अलकोहल जो शुगर बचा रहता है, शुगर कुण जब भी शुगर के इन से है, कोई भी माइक्रोब डालके उसे अलकोहल निकालते हैं, यूज आफ प्रोड़क्टिविटी आफ दी सेल्स, प्रोड़क्शन आफ एंटिबाइटिक्स, एंटिबाइटिक्स का जब आपको कोई बीमारी होती है, कोई दिक्कत है, और गन की किसी, तो ये सीधा कोई डोनर ना भी रहे, तो ये जो लाइब में बनाए और गन ये अम लोग ट्रांसवर कर सकते हैं, और बहुत साइज चीजें जहां पर डिन्ने को यूज करके, जैसे डिन्ने फिंगर प्रिंटिंग हो गई, ये सब चीज़ों सामने बहुत साइज चीजें पता कर सकते हैं, डिलप्मेंट ऑफ प्लांट्स, एनिमल्स, और प्रोड़क्स ऑफ डिजायर क्वालिटी, जो क्वालिटी हैं, जैसे कि पहले कोई अगर प्लांट था, इसपे कीड़ा बहुत लगते थे, उसपे जर्मस अटेक करते थे, लेकिन एक दूसरा π्लांट है, जिसपे वही जर्मस नहीं जाते थे, तो क्यों क्योंकि ये कुछ ना कुछ रिलीस करता था, एक धुर्म मतलब जिससे आपकी height बढ़ती है, वो सब, with the help of genetically modified bacteria, ठीक है, bacteria के उसके help से भी human growth hormone को produce किया जा रहा है, artificially, अब फिर आपकी body में introduce किया जाता है, जैसे कि insulin को, यहां पर पढ़े थे, use of genetics and non-genetic techniques, non-genetic biotechnology involves use of either cell or tissue, tissue culture, production of hybrid seed, जो मैंने बताया था, mix करके, तो genetic वाले में क्या होगा, genetic biotechnology में genes पे काम करते है, DNA और genes पे काम करते है, ठीक है, यह सब के वारे मैंने अपने past video में बहुत detail ने बताई है, इतना repeat नहीं करना चाहता, मैं बार बार बार, ठीक है, benefits of biotechnology क्या होते है, it has become possible to increase the per hectare yield, irrespective of the limitation of the crop land area, crop land area मतलब, अगर समझे पहले यही एरिया था, एक hectare का, यहां से जो मैंने वहला 10 kg, अब 30 kg निकल जा रहा है, irrespective of land area, land area बढ़े चाहना बढ़े, इतने में से 30 निकाल रहा है, पहले क्या होता था, लैंड बढ़ाते थे तो चलो 10 से 20 हो गया, लेकिन यह अब इतने ही land में से 30 निकाल रहा है, expenses on the disease control have minimized since development of resistant varieties, तो पहले बहुत जादा अगर बीमार malaria हो जाता है, तो बहुत खर्चा हो जाता था family का, अब कुछ निया, तो normal से drug आ गई है, easily doctor के पास जाके consult करके ले रहे है, सस्ते में हो जाता है, और आप ठीक हो जाते है, due to development of fast fruit setting varieties, yield per annum has been increased, fruit आज तोड़ा है, तो एक हपते में ही यह सड जाता था, अब इसके अंदर थोड़े से changes करके इसको 10 या 15 दिन तक बढ़ा रहे है, तो भी यह बहुत आपको लोग के लग रहा है, कि साती दिन तो बढ़ा है, लेकिन यह fruits के लिए बहुत बढ़ी चीज है, development of stress resistant varieties with which can withstand variable temperature, water changing fertility of soil, etc, as become possible, कोई seed थी, जिसको पानी बहुत चाहिए था, water, अब क्या इसके अंदर genetic changes करके, water की requirement कम कर देंगे, कोई seed था, high temperature या low temperature, बहुत जादा temperature या बहुत जादा low temperature, थंडी हो, तो grow नहीं कर पा, तो इसके अंदर genetic changes करके, इसको कम कर दिया, अब नॉर्मल temperature में, कोई temperature चाहिए, हाई रहे चाहिए, लो, सब में grow हो जाता है, soil के fertility मतलब उसको हमेशा fertilizer बहुत चाहिए रहता था, soil में, ऐसे seed, तो सीड क्या कि हमने थोड़े सिसमें genetic changes की fertilizer कम हो गया, भले soil में ज्यादा nourishment ना रहे, फिर भी grow हो जाता है, development of biotechnology in India, ऐसे question आसकते आपको, so government of India had established the national biotechnology board in 1982 only, this board was transformed into the department of biotechnology, ये बड़ा department है, under the ministry of science and technology, आप मुझे current science and tech ministry, जो मिनिस्टर ने, science and tech के, इंडिया के, उनका नाम बताएंगे, name, various institutes in India are working under the control of this department of biotechnology, तो जो भी जलग जलग institute जो बना रहे हैं, वो इसी के कहने पर जो ये बोलता है, जो इसकी guidelines इसी पर काम करता है, it includes national institute of immunology, national facility for animal tissue and tissue culture, national center for cell science, ऐसे करके बहुत सारे नाम दियेगे, आप उनको पढ़ लेना, there are facilities of higher education and research in these institutes, किसी को research करना है, तो ये सब institute जाके पढ़ाई कर सकता है, research भी कर सकता है, from where thousands of students have pursued PhD, जब आप research करते हैं, तो आपको PhD की degree मिल जाती है, and आप contributing के और वो सीख क्या रहे हैं, फिर सी ये biotechnology को और उपर लियाने का काम करते हैं, अब हम देखेंगे, एक-एक करके, use करके, कि use क्या-क्या होते हैं, आपको मैं एक table दे दूँगा, so that कि आप बाद में, ये next lecture में आपको table प्रोवाइड कर दूँगा, start में ही, कि ये पूरा यहाँ से लेके, पूरा end तक आपके, जब तक यो green revolution ना पार्ट ना है, तब तक का हम लोग सब चीज लड़के कर या बच्चे confused होते हैं, कि कि किसके अंदर क्या लिखना है, actually ये चीज़ें समझ में नहीं आते हैं, ऐसा दिक्कत नहीं है, जब question पूछा तो क्या answer लिखना है, बच्चों में ये दिक्कत रहती है, ठीकर, तो वो मैं आपको एक table-like structure दे दूँगा, next lecture में, so आप लोग को वो जो difficulty है, दूर हो जाएगी, so first topic है, जो application of biotechnology, मतलब क्या, biotechnology को use करके क्या-क्या फायदे हुए, तो crop biotechnology, इसके अंदर सब topic है, A, B, ऐसे करके, so biotechnology is used in agriculture to improve the yield and variety, yield मतलब कितना ज्यादा amount, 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 yield मतलब amount, variety मतलब थोड़ा खटा था तो थोड़ा मीठा कर दें, थोड़ा मीठा तो थोड़ा खटा कर दें, ऐसा, hybrid seeds, hybrid seeds क्या आते है, genes of two different crops are recumbined to form hybrid types of various crops, this is specially useful for the fruits, तो fruits एकेस में क्या करते हैं, दो अलग-अलग crops का genes लेके, एक बेहतेरिंग crop बना देते हैं, simple सी यह बात है, अब genetically modified crops, यह अलग है, ठीक है, GMC बोला जाता है इसे, genetically modified crop, crops developed with desired character, by integrating foreign genes, यहाँ पर क्यों नहीं बोला कि दूसरा crop gene, foreign gene बोला है, foreign gene with their genome, are called as the genetically modified crops, देखे बताता है, यह समझे कोई, bacteria का tissue है, समझे यह पार्ट मैंने काट के निकाल दिया, और यहाँ पर मैंने, किसी दूसरे bacteria का gene डाल दिया, यह क्या था, crop था, यह crop पर समझे कीडे लग रहे थे, इसको insect attack कर रहे थे, लेकिन एक bacteria है, जिसके अंदर एक chemical release होता है, जो chemical दूसरे insect को मार डालता है, या तो दूर रखता है, तो मैंने क्या किया, मेरे को crop यही रखना था, मेरा समझे यह मेरे को लेना है, मैं ले रहता हूँ, cotton crop, cotton के crop में कीडे लग जा रहते हैं, बुल्वम, white, बुल्वम लग जाते हैं, तो मैंने क्या किया, इसके अंदर changes करके, यह part निकाल दिया, और इसको डाल दिया, कौन सा बैक्टीरिया होला, अब जब यह जब भी ग्रो करेगा, cotton का tissue, तो यह क्या बनाएगा, एक तो यह इसके अंदर, cotton के characters, orange वाले रहेंगे, green वाले characters से भी इसके अंदर रहेंगे, जिससे क्या होगा, कोई भी बुल्वम नस्दीक ने आएगा, क्या बुलते हैं हम लों मक्का, ठीक है, यह generally yellow color का था, लेकिन देखी यहाँ पे, दूसरे कहीं foreign country में, यह भी कहीं और दूसरे form में मिलता था, cross करा के दोनों के बीच में, एक red color का मिल रहा है, तो इसमें crop और crop के बीच में, यह crop और bacteria के पीच में हो गया, इसलिए इसको बोलते हैं, पहले तो word उसके foreign gene, ठीक है, और दूसरा genetically modified crop क्यों बोलते हैं से, high yielding variety with resistance to disease, देखिए, disease को रहेंगे, alkalinity को रहेंगे, मतलब ज़्यादा alkaline हो गया solution, तो यह लोग ग्रो नहीं हो पारते हैं, अब ग्रो हो जाएंगे, क्योंकि gene change कर दिया है, weeds मतलब खरपतवार, जो generally नहीं, अगर आपका main plant है, तो इसके बाजू में थोड़ा से crop grow होते हैं, जो इसका पानी सक कर लेते हैं, इसका nutrients सक कर लेते हैं, और इसको मार डालते हैं, इसको weed बोलते हैं, तो इसलिए weed decide आते हैं, इसको मारने के लिए, लेकिन ये क्या, इसके आजवाज़ू weed लगते हैं नहीं, कि कि इसका gene modify कर दिया, weed other stress like cold and drought, सब में ये उख जाएगा, GM जो genetically modified crop है, देखिए, दो टाइप है, BT, cotton और BT brinjal, जो मैंने बताया था, और gene had been isolated from the bacterium, bacillus thuringiasis, और इसी से नाम आया है, B और T, bacillus thuringiasis से नाम है, BT, और इंटीग्रेटेड विद जीन आफ कॉर्टन, देखिए, जो मैंने उपर डियाग्राम दिखाया, तो ये वाला ही डियाग्राम देखिए, कि इसके cotton की जीन में डाल दिया कि इसका, bacillus thuringiasis का थोड़ा सा पाट, Due to this, the toxin, which is fatal for the bullworm, देखिए, इसी का नाम लिया था, was produced in the leaves, and balls of the cotton, if the bullworm feeds on the leaves, अगर वो खाता भी है, the toxin destroys its elementary canal, and the bullworm dies, तो मर जाता है, तो आगे पते खा ही नहीं पाता है, अब BT ब्रिंजल क्या होता है, ब्रिंजल में सेम इसी तरह से करेंगे, BT ब्रिंजल वराइटी is developed by using the gene isolated from the bacillus thuringiasis, improved variety of ब्रिंजल, kills the pest, in same ways as the BT cotton dust, तो यह मार डालता है, अब हम लोग थर्ड जो देख रहे है, वो है golden rice, ठीक है, a gene synthesizing vitamin A, beta carotene, यह किसका नाम है, vitamin A का, इसलिए आपका देखे, carrot, carotene से आपको ध्यान नहीं, carrot में vitamin A होता है, जो आखों के लिए अच्छा होता है, has been introduced in this variety of rice, as compared to normal variety, this variety which has been developed in 2005, contains 23 times, more amount of beta carotene, that is vitamin A, समझे, rice का कोई था, इसके अंदर क्या करते हैं, ऐसा gene डालते हैं, जो vitamin A produce करता है, तो यह rice क्या रहेगा, vitamin A से enriched रहेगा, बहुत ज़्यादा vitamin A, इस rice के अंदर रहेगा, और इसका color, आप लोग देखे, carrot color कैसा orangish होता है, देखे इसका, यह color भी देखे, उसका आप लोग relate कर सकते हैं, must आपको जितना मैं कर सकता है, application based आपको पढ़ाने के कोशिश करता हूं, ताकि आप समझ पाऊच चीजों को, सिब image देखके, रट्टाम नहीं मारना आप लोग को, you don't have to ratify everything, समझना है, अब next है, herbicide tolerant plant, herbicide मतलब क्या, herbs को मारना, side मतलब किल herbs, देखते हैं आगे, weed always affect the growth of main crop, जैसे मैंने बता है था, main crop के आगे, यह क्या छोटे ग्रोवत हैं, इसका nutrient और नीचे से पानी सोक लेते हैं, और यह plant die out हो जाता है, if herbicides are used to destroy the weed, it affects the main crop too, अब समझे, यहाँ पर मैंने दवा शिडिख दिया ऐसा, ताकि यह weed मर जाए, लेकिन यह weed हमारे, यह जो पर मैंने वीडी side यूज किया है, या herbicide, यह इस पर भी चला आता है, और मैरे main crop के भी destroy करने कोशिश करते हैं, so due to this, this herbicide tolerant plant varieties of crops are being developed, तो हम लोग क्या किये कि देखो इसको तो दवा से ही मारना है, अब इसको कैसे करें कि यह जो main plant है वो effect ना है, तो इसके अंदर ऐसे gene डाल यह ताकि यह इस जो मैं दवा डाल रहा है, उससे मरे ना, due to this, it has become possible to selectively destroy the weed, तो मैं selectively सिर्फ किसको destroy करूँगा, सिर्फ और सिर्फ कौन destroy अगया दवा से, weed destroy होगा, so guys, hopefully आपको अभी तक का part समझ में आया होगा, so मैं वीडियो को यहीं पे, end करना का कोशिश कर दूँगा, और आपको मिलूँगा next वीडियो में, next वीडियो में आप लोग जरूर आना, क्योंकि मैं table दूँगा, और आपको exam में 5 मार्ख तक के question का direct answer आप कैसे लिख सकते हैं, यह आपको helpful हो जाएगा, so बने रहना next lecture में, अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे like जरूर करना, और चैनल को subscribe करना भी मत भूलना आप लो, so मिलते हैं next वीडियो में, till then bye bye and have a great and nice day ahead.